हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डॉक्टर सुरभि की प्रेगनेंसी टिप्स। अगर आप एज अ कपल कॉन्डम्स नहीं यूज़ करना चाहते हैं और ओरल कॉन्ट्रसेप्टिव पिल्स यूज़ करना आपको झमेला लगता है, यानी कि रोज़ रोज़ पिल लेने की याद रखने में प्रॉब्लम होती है, कभी भूल जाते हैं, तो एक और ऑप्शन आपके लिए हो सकता है और वो है एक इंजेक्शन, जिसको कि एक बार लगाने से तीन महीने तक प्रेगनेंसी से सेफ हो जाते हैं। फिर तीन महीने के बाद इंजेक्शन आपको रिपीट करना होता है, लेकिन हर महिला के लिए ये जो इंजेक्शन होता है ये सूटेड नहीं होता है हर कंडीशन में। तो आज इस वीडियो में हम इसी इंजेक्शन के बारे में जानेंगे कि ये कौन सा इंजेक्शन है, कैसे काम करता है और कौन सी महिलाएं इसको यूज़ ना करें तो ही बेटर होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो ये जो इंजेक्शन जिसके बारे में बात कर रही हूँ ये है Depo Provera का इंजेक्शन, जो कि एक कॉन्ट्रसेप्टिव इंजेक्शन होता है, यानी कि प्रेगनेंसी को रोकने के लिए ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। इसका जो कंपोनेंट होता है वो मेड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन एसिटेट होता है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, सीधी भाषा में आपको बताऊँ तो ये प्रोजेस्टिन हार्मोन होता है। आ, तो ये जो इंजेक्शन होता है आ, ये लगाया जाता है, इंट्रामस्कुलर लगाया जाता है ये, और तीन महीने तक इसका एक्शन रहता है। तीन महीने बाद ये एक्शन, ये जो इंजेक्शन है ये फिर से रिपीट करना होता है। ये काम कैसे करता है, कैसे ये प्रेगनेंसी को नहीं होने देता है, वो मैं आपको बता देती हूँ। ये इंजेक्शन क्या करता है, ये आपका जो ओव्यूलेशन है, यानी कि आपकी ओवरी में से एग को रिलीज नहीं होने देता है। एग रिलीज नहीं होगा तो प्रेगनेंसी भी नहीं हो पाएगी। दूसरा तरीका जिससे काम करता है वो है कि ये जो आपका सर्वाइकल म्यूकस होता है, यानी कि आपकी जो बच्चेदानी का मुंह होता है वहाँ पे म्यूकस रहता है, उस म्यूकस को ये थिक बना देता है, तो जिससे कि स्पर्म्स उसको आसानी से पेनिट्रेट नहीं कर पाते हैं और ऊपर को नहीं पहुंच पाते हैं। तो इस तरीके से दो इसके मेन जो एक्शन होते हैं, इस तरीके से काम करता है और प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करता है। प्रेगनेंसी प्रिवेंट करने के अलावा इसके एक दो और फ़ायदे होते हैं। अगर आपको हैवी ब्लीडिंग होती है पीरियड्स के टाइम पे, या फिर बहुत ज़्यादा मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स यानी कि पेन आपको बहुत होता है पीरियड्स के टाइम पे, तो उसको भी ये जो इंजेक्शन है ये रिलीव कर देता है। यानी कि इसके इसको लेने के बाद जो पीरियड्स होते हैं वो थोड़े लाइटर पीरियड्स होते हैं, हल्के पीरियड्स होते हैं, कम ब्लीडिंग होती है और साथ ही आपको जो मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स होते हैं वो भी कम होते हैं, यानी कि पीरियड के दौरान पेन भी कम होता है इस इंजेक्शन को लेने से। यूज़ करने से पहले आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी होनी चाहिए इसके बारे में, वो ये है कि अगर आप नियर फ्यूचर में यानी कि जल्दी ही प्रेगनेंसी प्लान करना चाहती हैं थोड़ी देर गैप रखने के बाद, तो उस कंडीशन में आपको पता होना चाहिए कि Depo Provera के बाद जो आपकी फर्टिलिटी है उसको रिटर्न होने में करीब मिनिमम टेन मंथ्स का टाइम लगता है और कई बार एक दो साल भी लग सकते हैं। यानी कि अगर आप Depo Provera यूज़ कर रही हैं तो आप ये सोचें कि जैसे ही मैं Depo Provera का इंजेक्शन यूज़ करना बंद कर दूंगी और फिर मुझे प्रेगनेंसी हो जाएगी, तो ऐसा नहीं हो पाता है।
मिनिमम टेन मंथ्स यानी कि दस महीने लग जाते हैं फर्टिलिटी रिटर्न होने में, यानी कि आप प्रेगनेंसी कंसीव कर पाएंगी उसके लिए एटलीस्ट दस महीने का ब्रेक चाहिए होता है। तो अगर इस तरीके की आपकी सिचुएशन है और इस तरीके की आपकी प्लानिंग है आगे बेबी की, तो फिर आप ये इंजेक्शन तो मत ही यूज़ करिए कॉन्ट्रसेप्शन के लिए, कोई और मेथड यूज़ कर लीजिए। अगली इन्फॉर्मेशन जो आपको पता होनी चाहिए ये इंजेक्शन यूज़ करने से पहले वो ये है कि इसका बोन मिनरल डेंसिटी पे थोड़ा आ, बुरा असर पड़ता है, यानी कि बोन लॉस थोड़ा होता है इसके एक्शन की वजह से। तो अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री में ऑस्टियोपोरोसिस नाम की बीमारी है, यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें कि हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और उनमें आसानी से फ्रैक्चर हो जाता है, स्पेशली ओल्ड एज में। तो अगर इस तरीके की हिस्ट्री आपकी फैमिली में है तो आप Depo Provera को ना ही यूज़ करें तो बेटर होगा, कोई और कॉन्ट्रसेप्टिव का मेथड यूज़ कर लें। और इसीलिए डॉक्टर्स ज़्यादातर सलाह देते हैं कि अगर Depo Provera यूज़ भी करनी है आपको एज अ कॉन्ट्रसेप्टिव तो लगातार दो साल से ज़्यादा नहीं करना है। दो साल तक यूज़ कर लीजिए आप ये इंजेक्शन, उतना ही ठीक रहेगा। इससे ज़्यादा यूज़ करने पे, क्योंकि ये बोन मिनरल डेंसिटी पे अच्छा असर इसका नहीं पड़ता है, आगे चल के ऑस्टियोपोरोसिस नाम की बीमारी होने का रिस्क काफ़ी बढ़ जाता है, इसलिए तो उस कंडीशन में फिर ये एडवाइजेबल नहीं होता है। इसीलिए अगर आप एक टीनेजर हैं, यानी कि अभी अपने टीन्स में ही हैं और आपकी बोन मिनरल डेंसिटी जो है वो अपने पीक लेवल पे नहीं पहुंची है, क्योंकि उस एज तक पहुंची नहीं होती है, तो उस कंडीशन में भी आपके लिए Depo Provera injection एडवाइजेबल नहीं है। अब हम कुछ ऐसी बीमारियों के बारे में बात कर लेते हैं जो कि अगर आपके साथ हैं तो आपको Depo Provera नहीं यूज़ करना चाहिए। अब जैसे कि अगर आपकी इरेगुलर वेजाइनल ब्लीडिंग होती है, अनएक्सप्लेन्ड वेजाइनल ब्लीडिंग हो रही है, तो उस कंडीशन में आपको ये इंजेक्शन नहीं यूज़ करना चाहिए। अगर हार्ट अटैक की या स्ट्रोक की हिस्ट्री है तो उस कंडीशन में भी आपको Depo Provera नहीं यूज़ करना चाहिए। ब्रेस्ट कैंसर या लिवर डिजीज़ है कोई, तो उस कंडीशन में भी आपको Depo Provera नहीं यूज़ करना चाहिए। तो ये आप अपने मन से नहीं यूज़ कर सकते हैं Depo Provera, इसके लिए आपको जाके अपने गायनेकोलॉजिस्ट से कंसल्ट करना पड़ेगा और वो ही आपको अगर प्रिस्क्राइब करेंगी ये इंजेक्शन तो आप वहीं पे इंजेक्शन लगवा सकते हैं। तो इसमें इतना इतनी कन्वीनियंस हो जाती है कि एक बार आपने जाके इंजेक्शन लगवा लिया तो फिर तीन महीने तक आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है। तीन महीने के बाद ही आप जाके इस इंजेक्शन को रिपीट आपको कराना होता है। Depo Provera के साइड इफ़ेक्ट्स की अब बात कर लेते हैं कि जब आप इसे यूज़ करना स्टार्ट करती हैं तो शुरू के कुछ महीनों में आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट्स महसूस हो सकते हैं जो कि जनरली बाद में ठीक हो जाते हैं। तो जो मेन मेन साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। सर में दर्द होना, चक्कर आना, वीकनेस लगना, थकान लगना, थोड़ा बहुत वेट गेन होना, इरेगुलर मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग होना, ब्रेक थ्रू ब्लीडिंग होना, तो ये सब जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं ये इसके थोड़े कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, लेकिन ये कुछ महीने के यूज़ के बाद अपने आप ठीक हो जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कि Depo Provera का पहला इंजेक्शन कब लगना चाहिए। तो जनरली देखिए इसको लगाने से पहले एक चीज़ इंश्योर होनी चाहिए कि आप ऑलरेडी प्रेग्नेंट तो नहीं हैं। ऑलरेडी प्रेग्नेंट है तो ये इंजेक्शन आपको नहीं लगाया जाएगा। तो इस बात को पक्का करने के लिए कि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं, ये इंजेक्शन जो पहला इंजेक्शन आपको लगाया जाता है ये आपके पीरियड के विद इन सेवन डेज़ लगा दिया जाता है। अगर आपकी अभी डिलीवरी हुई है, बेबी डिलीवर किया है आपने, तो भी आप इस इंजेक्शन को यूज़ कर सकती हैं। उस कंडीशन में आपको डिलीवरी के पाँच दिन के बाद ये इंजेक्शन लगा दिया जाता है। ऐसा नहीं है कि बाद में आप इस इंजेक्शन को नहीं यूज़ कर सकती हैं और थोड़े टाइम के बाद, तो उस कंडीशन में थोड़ा पहले प्रेगनेंसी टेस्ट करके कंफर्म किया जाता है कि प्रेगनेंसी है तो नहीं। अगर प्रेगनेंसी नहीं होती है तो फिर आपको Depo Provera का इंजेक्शन लगा दिया जा सकता है। Depo Provera injection लेने के बाद अगर ये कुछ सिम्टम्स आपको नजर आते हैं तो आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करना चाहिए। पहला सिम्टम है डिप्रेशन। अगर आपको बहुत ज़्यादा डिप्रेसिव थॉट्स आ रहे हैं, डिप्रेशन के सिम्टम्स ज़्यादा हैं, तो आप उस कंडीशन में जाके अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए। अगर आपको हैवी ब्लीडिंग हो गई है Depo Provera लेने के बाद, या फिर आपको पेट में बहुत तेज़ दर्द हुआ है, या फिर जहाँ जिस जगह पे आपको इंजेक्शन लगा था वहाँ पे रेडनेस, खुजली और दर्द ज़्यादा लंबे टाइम तक बना रहे, इस टाइप के सिम्टम्स अगर हैं तो आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। अगर कोई एलर्जिक रिएक्शन हो गया है तो वहाँ पे आपको डॉक्टर को ज़रूर बताना चाहिए कि इस तरीके के सिम्टम्स अपीयर हो रहे हैं। तो होपफुली आज का ये वीडियो आपको कुछ यूज़फुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एक और तरीके से आप मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं और वो है मेरे चैनल को ज्वाइन करके। ब्लू कलर का ज्वाइन बटन आपको दिख रहा होगा, उसको प्रेस करके आप चैनल के मेंबर बन सकते हैं, गोल्ड मेंबर बन सकते हैं। उसकी जो चार्जेस हैं मंथली बहुत कम है, fifty nine rupees per month उसका चार्ज होता है। तो अगर आप इस तरीके से मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।